हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Gurmeet kitchen में। आज मैं गेहूं के आटे की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने वाली हूं। चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने आटा लिया है। हमने आटा दो कटोरी लिया है। मेजरमेंट के हिसाब से आटा 200 ग्राम है। अब हम इसके बीच चार चम्मच तेल डालेंगे। मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है, आप खाने वाले किसी भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसके बीच एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा ऐड करेंगे और आधी चम्मच नमक। और आधी चम्मच लाल मिर्च ऐड करेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके बीच थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और आटे को अच्छे से मसलते हुए गूंद लेंगे। आटा हमारा गूंद कर तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर 20 से 25 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। चलिए तब तक हम वेजिटेबल मसाला तैयार कर लेते हैं। वेजिटेबल्स मसाला तैयार करने के लिए हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं, एक गाजर कद्दूकस की हुई, एक कप बंद गोभी, एक मीडियम साइज़ शिमला मिर्च और एक मीडियम साइज़ प्याज लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया, दो हरी मिर्च, थोड़ी सी लाल मिर्च। अब हम इसके बीच मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच चाट मसाला।
अब हम मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब हम अपना आटा देखते हैं, 25 मिनट हो चुके हैं। आटे को अच्छे से मसल कर अब हम इसकी लोइयाँ बनाएंगे। लोई को थोड़ा सा बड़ा लेना है। नॉर्मल रोटी और परांठे बनाने के लिए जो लोई लेते हैं उससे थोड़ी सी बड़ी। थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसको बेलते हैं। स्नैक बनाने के लिए रोटी तैयार करेंगे। अब हम इसके बीच मसाला ऐड करेंगे, अच्छे से फिल करेंगे। इसको अच्छे से फैलाकर अब हम इसको रोल करेंगे। अच्छे से रोल कर कर अब हम इसके छोटे-छोटे पीसों में काट लेंगे। अब हम इसको ऐसे दबाकर इसके स्नैक तैयार करेंगे। आप इसको आटा टिक्की भी बोल सकते हैं। इसी तरह से हम सभी स्नैक बनाएंगे। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। इसमें आप और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं।
हमारे सभी स्नैक बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई में तेल लिया है और उसको अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसके बीच एक एक करके सभी स्नैक डालेंगे। अब हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखें ताकि जो हमारे सभी स्नैक अच्छे से पक सके। अब हम इनको पलटाएंगे। इसी तरह से हम दोनों साइडों से अच्छे से पकाएंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखें। देखिए हमारे स्नैक्स का कलर कितना बढ़िया हो गया है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम अपने सभी स्नैक फ्राई करेंगे। हमारे सभी स्नैक फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए हमारे सभी स्नैक कितने बढ़िया बनकर तैयार हो गए हैं। आप भी अपने घर में इनको ट्राई करें और अपने बच्चों को खिलाएं। चलिए अब हम इनको सर्व करते हैं। आप इसको हरी चटनी और टमाटर सॉस के साथ खा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.